हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है function का सेकेंड पार्ट, जिसमें हम डिस्कस करेंगे जो भी हमने सिंटैक्स देखा था function को डिक्लेयर करने का, उन सिंटैक्स के एक एक टॉपिक को, यानी कि एक एक पॉइंट का, एक एक पार्ट का हम क्या करेंगे, डिटेल में जानेंगे कि क्या होता है, उसका यूज़ क्या होता है और कौन सा पार्ट लिखना कंपलसरी होता है और कौन सा नहीं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, डिस्क्रिप्शन देखते हैं, यानी कि जो हमारा सिंटैक्स होता है उसके एक एक पार्ट का। सबसे पहला होता था हमारा रिटर्न टाइप। जो function हमने इससे पहले डिस्कस किया है उसमें हमने आपको बताया कि सिंटैक्स क्या होता है, जिसमें सबसे पहले रिटर्न टाइप होता है, फिर function नेम होता है, फिर पैरेंथेसिस के अंदर आपको पैरामीटर लिस्ट देना होता है, फिर function की बॉडी होती है। सेम उसी को आज हम डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले रिटर्न टाइप। रिटर्न टाइप ये कंपलसरी होता है आपको प्रोग्राम में लिखना। Return type, it is a keyword. Return type क्या होता है? Keyword, int, char, float, double, void, इस टाइप के आप क्या देते हैं, रिटर्न टाइप देते हैं, यानी जिस टाइप का आप वैल्यू रिटर्न करवाना चाहते हो। It is a keyword which indicates that which type of value is being returning by the function, यानी कि ये किसको इंडिकेट करता है कि किस टाइप की वैल्यू आप रिटर्न करना चाहते हैं अपने function के जरिए, आप उसी टाइप का रिटर्न टाइप देंगे, यानी उसी टाइप का Keyword यहाँ पर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, if we do not to return any value then we we use void keyword in place of return type. अगर आप कोई वैल्यू रिटर्न करना चाहते हैं तो उस कंडीशन पे आप इंट, कैर, फ्लोट, डबल, यानी कि जिस टाइप की रिटर्न करना चाहते हो उस टाइप का आप Keyword दे सकते हैं, यानी रिटर्न टाइप दे सकते हैं। अदरवाइज अगर आप चाहते हैं कि हम कुछ भी रिटर्न ना करें अपने function से, तो उस कंडीशन पे आप क्या यूज कर सकते हैं, वहां पर void Keyword का यूज कर सकते हैं, जो कि कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करता है। तो ये सिंपल सा लॉजिक होता है रिटर्न टाइप का, जो कि कंपलसरी होता है हमारे प्रोग्राम का जो पार्ट होता है उसमें। सेकेंड क्या है हमारा function का जो पार्ट होता है, function नेम। function नेम क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट होता है, यानी ये देना कंपलसरी होता है। It is the actual name of the function. जो function नेम देते हैं आप, यही एक्चुअल नेम होता है आपके function का, यानी रियल नेम यही होता है। It is also used at the time of calling the function. इसका यूज आपको कहाँ पर करना होता है, इसका यूज आपको वहां पर भी करना होता है जब जिस टाइम आप क्या करते हैं, function को कॉल करते हैं, कॉल लगाते हैं, तो आप function नेम से ही कॉल करते हैं, तो इसलिए वहां पर भी ये कंपलसरी होता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, पैरामीटर लिस्ट। पैरामीटर लिस्ट क्या होती है, जो आप पैरेंथेसिस के अंदर पास करते हैं वो क्या होती है, पैरामीटर लिस्ट होती है। अब इसके बारे में बात करें कि पैरामीटर लिस्ट क्या होती है।
It is the place where we can pass a number of parameter और वेरिएबल। ये क्या होता है, ये वो जगह होती है जहाँ से आप क्या करते हैं, नंबर ऑफ पैरामीटर पास करते हैं, या तो आप किसी भी नंबर का पैरामीटर, मान लीजिए आपको यहाँ पर पास करना है तो 200 कॉमा 300 इस प्रकार का आप नंबर ऑफ पैरामीटर डाल सकते हैं, या फिर एक्स कॉमा वाई इस प्रकार का आप क्या पास कर सकते हैं, वेरिएबल पास करते हैं। यानी कि ये क्या होता है, हमारा पैरामीटर लिस्ट होती है। या फिर आप इसमें कुछ भी ना पास करें फिर भी ये क्या होता है, आपका प्रोग्राम यानी जो function होता है वो बन जाता है। These may be used in the program. आप इसका यूज क्या कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में, यानी कि आप पैरामीटर नम-, पैरामीटर में नंबर को पास कर सकते हैं, यानी कि नंबर ऑफ पैरामीटर या फिर वेरिएबल, यानी आपकी मर्जी हो तो आप करें, अदरवाइज आप ब्लैंक छोड़ दें। The value of parameter can be initialized और we can pass it from the calling of function. यानी कि अगर आप क्या कर सकते हैं, एक और तरीका होता है, जब भी आप क्या करें वैल्यू को, the value of parameter can be initialized और we can pass it from the calling of function. या तो आप क्या कर सकते हैं, वैल्यू को इनिशियलाइज कर सकते हैं और इसे आप किस कंडीशन पे पास कर सकते हैं, जब भी आप function को कॉल लगाते हैं उस कंडीशन पे आप क्या कर सकते हैं, इस पैरामीटर को पास कर सकते हैं। function calling के टाइम भी आप पैरामीटर को पास कर सक-, पा-, पास कर सकते हैं, डायरेक्टली function में ना पास करके। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, इट इज ऑप्शनल पार्ट। जो function पैरामीटर लिस्ट होती है, सॉरी function नहीं, पैरामीटर जो लिस्ट होती है, ये क्या होता है, ऑप्शनल पार्ट होता है किसी भी function का, यानी कि एक ऑप्शनल पार्ट होता है। अगर आपको इसकी आवश्यकता है तो आप इसमें कुछ पैरामीटर दे सकते हैं, अदरवाइज आप इसे छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है, बॉडी। function की बॉडी होती है जो कि कर्ली ब्रेसेस से स्टार्ट होती है और इससे एंड होती है। ये क्या होती है, function की हमारी बॉडी होती है। It is place where the actual code is return to perform the specific task. यानी कि function की हेल्प से अगर कोई भी आप स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म कर रहे हैं तो वो कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है, यानी कहाँ पर लिखा जाता है उसका कोड, इस बॉडी के अंदर ही लिखा जाता है। उसका जो एक्चुअल कोड होता है हमारे पूरे function का, वो कहाँ पर लिखा जाता है, इस बॉडी के अंदर लिखा जाता है। इसलिए जो function की बॉडी होती है ये कंपलसरी होती है आपको देना। तो ये था हमारा डिस्क्रिप्शन जिसमें हमने देखा कि रिटर्न टाइप क्या होता है, function नेम क्या होता है, पैरामीटर लिस्ट क्या होती है, बॉडी नेम क्या होता है। ये सारी चीज़ों को हमने डिस्कस किया डिटेल में। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इसके टाइप्स क्या होते हैं। उसके बाद टाइप्स के बाद हम डिस्कस करेंगे, प्रोग्राम पे जाएंगे डायरेक्टली हम, और इसको एग्जाम्पल की हेल्प से जब इसका हम प्रोग्राम बना के दिखाएंगे आपको और उसको समझाएंगे, तब आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। आज का टॉपिक हमारा यहीं तक था। I hope दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।